प्यासा है तो वे के पास आई गाई जब तक exam clear नहीं हो जाता तब तक तो जरूर आईगा आप अंदर से कैसे हैं आपने घर में कैसे हैं आपके value system कैसे हैं आपने दोस्तों को लेके यहीं से शुरू हो जाता है एडिशनल टेक्स आप लगाते हैं एट्रो सिटीज हो रही है एवल अपने राज जी की अलाउट देन खिल जी कैसे वो राजा बना किसी को मार के अपने ही रिलेटिव को बाते अलग है एक बहुत बड़ा जो ज्यानी होता है उसके पास विद्धिया के अलावा कोई धन नही होता है हलो एडिवन आए होप यह फैंटास्टिक देर आज का यह वीडियो वैसे तो बहुत ही जादा इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में है जिसका नाम करप्शन है और UPSC के एस्परेंट्स के लिए तो यह इंपोर्टेंट होता ही है बट एज अनॉमल सिटीजन और एक नागरिक होने के नापते, especially जब election का यह साल है और budget की announcement अभी हुई है जैसे आज की तारीक यह दिया हम देखें तो जनवरी 30 है डेली में बारिश और बारिश में यह वीडियो तो आज corruption के बारे में हम लोग बात तो करेंगे और basically एक class हुई ethics की जिसमें यह वाला topic आया जिसमें कई सारे नए dimensions भी थे और पुराने जितने भी videos मैंने और भी बनाए है जो pdf मैंने class का use किया जिसमें dictation भी होती है बचे question भी बूछते है तो 4-5 गंटे की जो class होती है उस ही pdf को जो digital board का मुझे थोड़ा सा फायदा हो गया है कि मैं save करके और उसे improvise करके एक camera के स जो बच्चों ने हमारे पास admission नहीं लिया है या normal लोग जो मुझसे connected रहना चाते हैं शायद उनके feedback के हिसाप से उन्हें मुझे देखना अच्छा लगता है तो मेरी कोशिश यही होती है उनके suggestion के हिसाप से भी कि वीडियो लगभग 2 गंटे से तो कैसे भी करके ज्यादा रिजन इसलिए क्योंकि Corona का टाइम ऐसा नहीं है बगवान करे आये भी नहीं है ऐसा टाइम दुवारा कि हम घर में ही बैटे हुए है और उसको देखें है इस्टुटेंट के लिए तरी बार के लिए हो भी जाता है बट स्टुटेंट के तोर पे भी मुझे जो लोग हमारे आप एडमिशन नहीं लेते हैं उन्होंने यहीं चीज बोला कि सरी पीडियेफ को कैसे भी करके हमारे पास तक मुझा दिये कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देखे तो मैंने इसे और भी अच्छे तरीके से बनाने की कोशिश की है क्योंकि स्टूरेंट का यही इंट्रस्ट है उन्हों सब को सब सर्व करना ही है तो बैट्स हाओ आपस आज के टॉपिक के ऊपर जो करप्शन का मुद्दा है करप्शन एक डेमोक्रेसी से एसोशियेटेड वर्ड है यह एक हार्ड रियालिटी हमें एकस्ट करनी पड़ेगी रीजन इस वेरी सिंपल देगें थियोगरेसी देख लेए डेमोक्रेसी इन सब ऑप्शन मैं से अच्छी है लेकिन वो अपने आप में सब से अच्छी है यह हम नहीं कह सकते क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलेटिक्स भी है बहुत सारे पॉलेटिशियंस के उपर केस होते रहते हैं वो केस जूटे है सच्छे हैं क्या है यह तो जुडिशरी ने टाइम टाइम पर हाइलाइट किया हुआ है बट हार्ड रियालिटी यही है कि जो पॉवर है वो क्रिशनल पार्टी है वो किसी भी केंडिडेट को यदि टिकट देती है तो वो तो बेसिकली एक ही निशान होता है जैसे आज की डेट में बड़ी बड़ी पार्टी उसकी बात करें तो बीजेपी है जो बहुत अच्छा काम कर रही है तो कमल के उपर बटन दमाएं आज त लेकिन इससे पहले एक्जाम्स परस्पेक्टिव से मैं यह जरूर बताना चाहूंगा कि हम जो हम लोग अभी क्लास करना है एथिक्स की तो जीएस पेपर 4 के अंदर मैं यह करप्शन का टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है बिकॉस हमें स्टफ की रूप में किसी भी अंसर को यह भी हमें पढ़ना है तो इस तरीके से पढ़ना है कि हमें यदि 15-20 पेच का ऐसे भी लिखना पड़ है करप्शन के ऊपर तो हम लिख दे यह बात उस तरीके की है जैसे मैं इंटर्व्यू आजकल चल रहा है तो मैं उनको यह बोलता हूं कि एक-एक वर्ड जो आपने इस तरीकल परस्पेक्टिव इंटरनेशनल से नैरियो नेशनल सेनेरियो इस्टेट से उसके यूसे इस इस सारी चीज़े आ जानी चाहिए मूवी इस कौन-कौन सी है कौन-कौन से बिक परसनेलिटी जैसे सब कुछ उसी तरीके से करप्शन के ऊपर आपको ऐसे भी आना च लोगों हुँए है ना अभी आज के जो टॉपिक को हमने कवर करना है वो बिसीकली आज का जो करप्शन है तो कहते तो इस तरीके से हैं कि यदि हमें आज का जो वर्तमान है रूसे यह जो हणने की बहुत साला जरूरत है क्योंकि चीज़े तो नहीर pleasing हम सौ, दो सौ, हजार, दो हजार, तीन हजार साल से चलते हुए आ रहे हैं, तो ये corruption जैसी कौन-कौन सी चीज़े हुई है, इसके solutions के लिए, किन-किन लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से बात की है, मैं आज चानक्या, गोटेलिया की भी बात करूँगा, और आज की रेट में जब post-independence के टाइम पर, जब हम लोग आजाध हो गए, तो political parties के होते हुए, जो freedom struggle में involved थे, हमने corruption शुरू से देखने की, आज तक कोशिच नहीं की, लेकिन फिर भी हमें बार-बार वोगों चीज़े देखती रही, मुझसे किसी ने ये कहा है, कि आप corruption को बिठा ही नहीं सकते, एक general unemployed लोगों की, जब bus में travel कर रहे हैं, train में या flight में, तो यही बाते थोड़ी कभी-कभी tool पकड़ जाती है, मतलब momentum ले जाती है, तो मैं तो चीज़ों से खायर बचता हूँ, मुझे बजा तभी आता है, जब मैं, या तो camera के सामने रहूँ, या class में रहूँ, बच्चों से जो energy मिलती है, तभी मेरे पास बहुत अच्छे खासे ideas भी आते हैं, और बताने की थोड़ी motivation भी जाता हाती है, corruption के लिए सबसे hard question मैंने आप लोगों के सामने एक बनाया है, मतलब what is corruption, how it can be removed like that it is not, मेरा question आप लोगों से यह है कि आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद में practice के तोर पर यह सोचने की कोशिश करना या लिखने की कोशिश करना, that more you try to remove corruption यह मेरा question यहाप लिखा हुआ है more it will increase explain, मतलब आप corruption को जतना जादा हाटाएंगे, उतना ही जादा यह फैलेगा, यह ऐसी organism है, जैसे कि इसको खतम करते जाएंगे अपने आप से और उतनी ही जादा propagate होगी, so ऐसा कैसे है ऐसे international presidents मतलब examples, developments national developments, आपको देने पड़ेंगे scholars के thought को backing लेते हुए, मतलब आप बात कह रहे हैं, तो आप अपने आप में बहुत बड़े आदमी नहीं है, न मैं हूँ, मुझे भी अपनी बात को substantiate करना है, तो examples के साथ साथ, scholastic views, जो बड़े बड़े लोग हैं, जिनको लोग जानते हैं, उनकी बातों को follow करते हैं, उनका नाम हमें लेना पड़े हैं, जाए वो Aristotle हो, Plato हो, साहत्री भाइफूले हो, महत्मा गांदी हो, विवेक अनन्द हो, वारन बफेट हो, Financial Management को लेकर तो किसी भी नाम को हम लोग यूज़ कर सकते हैं, UBSC में तो और भी कई सारे नाम आये हैं, Abraham Lincoln राइट, US से कितनी सारे experiences हैं, मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, Abraham Lincoln के उपर, तो पूरा का बोला है, एक ethics की playlist है, आखो कभी मौका बिले, पूरा देखने का, notes सासाब में बनाने का, तो जरूर देखेगा Now, historical perspective जो corruption का है, उसको हमने ancient medieval and आज की रेट में modern, जो post independent scenario है, उसमें बाटा हुआ है, उसके अलावा जो आज का scenario है उसे हमें समझने की जरूर था है, कौन-कौन सी international theories है, कौन-कौन सी किताबे, जो corruption की उपर लिखी हुई है और उसमें brilliant ideas क्या है and also some of the best articles of the newspapers वो भी मैं आप लोगों के साथ में, last में, share करूगा जिससे कि आपको ये लग जाए कि भाई, ये वीडियो देख लिया, it is kind of magna-gartha thing for corruption, हमें इसी वीडियो को follow कर लेना है, मतलब मेरी अपनी तरफ से ये कोशिश है कि मैं इसमें सब कुछ डालने की कोशिश करूँ but still, आप लोग दूसरे भी वीडियो को देख कर अपनी इस वाली जो knowledge है, इसको improvise कर सकते हो, add-on कर सकते हो चीज़ है नो, हम अपनी बार को शुरू करते हैं, ancient इंडिया के development से, कई सारी ऐसी चीज़ें हैं, जो हम जानते हैं पहले से कई सारी ऐसी चीज़ें हैं, जो हमें जाननी है, corruption जैसी चीज़, तो since the time, ये चली आ रही है, वो चाहे राम राच को लेकर हो, या फिर एक philosophy भी कहती है कि survival of the fittest कि भाई, खुद को जीने के लिए कभी-कभी दूसरे को भी मारना पड़ता है मेरी एक theory, जब मैं article 14 पढ़ाता हूँ, तो मैं उसमें बताता हूँ, survival of the weakest होना चाहिए, Darwinian theory survival of the fittest, इसको मैं counter करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि fittest की बात क्यों करनी है, यदि हमें केजी को support करना है, equality, equity को apply करके, तो survival of the weakest को किया जाए, so I will promote कि survival of the weakest theory should replace survival of the fittest theory अलब challenge भी हो सकता है तरीके से, I have not thought कि मैं deep में जाऊँ, now 2300 years back, जब corruption की बात को, थोड़ा serious, easy person ने लिया, जिसको हम kautilya कहले है, या चानक्या कहले है, या विष्णु गुप्त कहले है जो बाद में जाने गए तो उन्होंने एक बहुत अच्छा document लिखा था, अर्दशास्त्रा, सारे लोग पढ़ते हैं, और as optional में तो बहुत ज़्यदा deep में जाके पढ़ते हैं, मैं यहां पर केवल corruption के जो element से वहां से filter करते हुए connect करने की कोशिश करूँगा, तो उन्होंने बहुत deep क्राम किया, तो पहले basically, जब history वाले teacher ने आपको जो king धनन्त थे, मगद राज आज की रिट में गया और पटना विहार का जो इलाका है, वहां से बिलॉग करता है एक तरीके से, तो वहां पर basically corruption काफी फैला हुआ था, और कोटेलिया चानक्या जिसकी में बात कर रहा हूँ, ये तक्ष शिला में एक बहुत बड़े आचारे थे, और कई सारे मुद्णों में बात के अलावा corruption के ऊपर भी इनके जो विचार थे, वो बहुत अच्छी थी और इस तरीके से विचार से निकलती हुए एक धारा भी बह चली थी, जो इनके pupils, मतलब जो शिशे होते थे, उनमें भी follow होती थी, तो तक्षिला जो basically आज की र जान को लेना होता था, तो teachers का तो एक place मनता है, जहांपे students को आना ही पड़ेगा, प्यासा है, तो कुवे के पास आएगा ही, जब तक exam clear नहीं हो जाता, तब तक तो जरूर आएगा, बशरते कुवे में पानी हो, और वो पानी बहुत अच्छा पीने लाइक हो, और उसके knowledge क स्वास्थ के लिए, knowledge की health के लिए बहुत अच्छा हो, anyway, now, जब King Dhanant के पास मैं कोटिल लिया, जो चानक क्या बिसी के लिए कहे जाते हैं, अर्थशास्वर डोकुमेंट के साब से, वो गए कि आप corruption जैसी जो चीजें है, additional tax आप लगाते हैं, atrocities हो रही है, केवल अपने र लेगा, तो atrocities बहुत जादा थी, लेकिन राजा धनन्त ने उनकी बात को ignore कर दिया, तो एक बहुत बड़ा जो ज्यानी होता है, उसके पास विद्धिया के अलावा कोई धन नहीं होता, और जब उसके ego को ठेस मोचती है, तो फिर वो कहीं ना कहीं energy बहुत बड़ी किताबो में release होती है, और यहीं कोटलिया ने उनकी इस बात को जब राजा धनन्त ने ignore किया, तो उन्होंने अर्थशास्त्रा नाम के document को लिखा, जो basically एक financial control के बात अलग है, financial administration के बारे में है, कि administer कैसे किया जाए, तो यहाँ पर basically जब अर्थशास्त्रा उन्होंने लिखा, तो उस कि क्या-क्या गलत सही हो रहा है, चुपते हुए, audit होना चाहिए, regular officers की posting होने चाहिए, जिससे कि वो एक जगह के साथ में अपना relation ना बना ले, वहर एक collective group में team तयार न कर ले, किसी भी गलत चीज़ को करने के लिए और वो उपर तक महुचे ही नहीं, देक उसके अलावा भ एक utopian state को लाने के लिए बनाया था, utopian मैंने यहां पर लिखता हुआ है, mental map जो basically possible नहीं है, लेकिन फिर भी उस reference point को हम बना के रखें, तो हम वहां तक पहुचते हैं, जैसे रहाम, एक आज की रेट में, मर्यादा पुर्शुरतम राम का concept होता है, कि मर्यादा पुर्शुर कि बच्चे को, किसी में religion का बच्चा हो, उसको सीखने के लिए, उसके माबाब को ज़रूर खुशी मिलेगी, चाहे society की लोगों को मिले या ना मिले, अब अपने दिल से पूछ सकते हैं, कि क्या ऐसे बच्चे आपको भी पसंद होंगे, जिन में values बहुत अच्छी हों, सच कर रहे थे, कि मैं इस चीज को पूरा को पूरा फॉलो करूँ, और किस में भी यदि कोई बाते लिखी होती है, तो मौका में मिलता है, तो चंद्रगुप्त के टाइम पर, चानक क्या उनके एक main knowledge, think tank body में तो थे ही, बट प्राइम मिनिस्टर भी बने और विश्नु गुप पड़ी रहती, इस kingdom ship के expansion की वज़े से, इस empire के expansionism की वज़े से, यह आज की date में बहुत बड़ा financial document माना जाता है, जैसे इंडिया में ही follow नहीं किया जाता, दूसरे जो countries है including China, वहाँ पर भी इस चीज को ratlessly follow किया जाता है, now coming back, जब international scholars यहाँ पर आये, और उन्होंने जैसे जन्पद मैंने बगत की बात की, जब यह चंद्रकुपता का time चल रहा था और अर्थशास्त्रा की नीतियों को follow किया जाता था, तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से portrait किया, उन्होंने लिखा कि यहाँ पर घरों में ताले नहीं लगते, honesty जो है लोगों की इमानदारी वो सबसे बड़ा attribute मतलब लच्छन है उनके personality का, उनके व्यक्तित होगा, अब honesty is the best policy and honesty is the best attribute of some person, यह तो हम आज भी देख सकते हैं शाहिए, डॉक्टर कलाम जैसे personality में, लेकिन मैं यदि यह होगों के घर में ताले नहीं लगते, तो यह अपने आप में बड़ा surprise factor बन जाता है कि ऐसी जगह से पवित्र कोई चीज नहीं हो सकती जहां पर माथा ना टेका जाए, anyway, फायान and हुएन सांग जैसे scholars भी आए, जिनोंने basically इन सब बातों को repeat किया, इंडिका जो बुक है वो मैगस्थनीज ने लिखी थी, और इन सब बुक्स के अंदर में, जो भी बाते लि होता कि कोई किसी के उपर शक करें कोई महंगे दामा में कोई चीज दे रहा है, जो दे दिया, वो उतने काही है basically, और आख बंद करके लोग एक दूसरे के उपर विश्वास करते हैं, ये कैसे possible होगा, ये तो बताना हमें मुश्किल है, लेकिन फिर भी ऐसी कोशे जरूर की जा सकते हैं, ये basically आप लोगों के लिए बहुत अच्छा content है, जो आप basically ancient India से निकाल सकते हैं, उसके बाद मैं सीधा jump लेता हूँ, शायद मैं आगे चलके दुबारा ancient के उपर वापस हाऊ, medieval India के उपर, medieval India basically बहुत लंबे समय का जो period है, but history से मैं किवल उसी dimension की बात जो हमारे ethics and corruption से related होगी, allowed being khilji, कैसे वो राजा बना किसी को मार के अपने ही relatives को, वो बाते हलग हैं, लेकिन allowed being khilji के time पर corruption को control करने के लिए 129680 के round है, वहाँ पर basically inflation को control करने की कोशिश, क्यों? क्योंकि आपको यदि महंगा सामां खरीदना है, उसके लिए पैसे का arrangement करना प the table money वाला use करना चाहेंगे, so inflation controlled होना बहुत जाला जरूरी है, along with adequate salary, जिससे कि लोग corruption के बारे में compulsively न सूचें कि भई necessity है हमारी हमारी हमें घर का खरचा चलाना है, इसलिए corruption करना है, ये कारण बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, ऐसा 6 में commission में है, एक mean agent अथा कि भई, public and private sector के जो officers हैं, उनकी salary को gap को खतम करना है, कहीं दो, जो classmate है, एक IS बन गया और एक private sector में है, private sector वाले को पांदस लाग रुपे मिल रहे हैं, एक करोड का package है, और जो IS बना है, इसलिए बहुत अच्छी आसी है, लेकिन पैसे के तोर पे उसे कम मिलता है, मतलब उस वत की मैं ज चायद सारी की सारे need को ध्यान में रखते हूं कि कम हो सकती है, तो ऐसी चीज जो अंदर से ही निकल के आ रही है, घर से निकल के आ रही है, वो मजमूर तो करेगी न, इसके अलावा कहीं आपके जो चादी चुदर जिंदिकी में मैडम ने ये बोल दिया कि मुझे हीरो का हा मैं तुझे देखती हूं मतलब अपने हस्बेंट को या मेल को देखती हूं तो बस तेरह से बड़ा हीरा मुझे कोई नजर ही नहीं आता, ऐसी यह वेल्यू सिस्टम बन जाता है, तो रिलेशन में बहुत ही जाता मना मजा आता है, मनी सेंट्रिक रिलेशन बनना, चाहे हो अपने घर में कैसे हैं, आपके वेल्यू सिस्टम कैसे है, अपने दोस्तों को लेके, यहीं से शुरू हो जाता है, और वेल्यूस को आपने थोड़ा सा एंडर्स कर लिया, तो ऑफिशल सर्कल क्या, आप कहीं पर भी जाता है, एक example के रूप में अपनी चाप छोड़के आते हैं किसी के भी mind के ऊपर, कोई शायद आपको बेफूफ कहले, immediately, but definitely, in a longer term, वो आपको accept कर लेगा, क्योंकि वो आपसे बहुत नीचे है, तो वो आपको देखके, आपकी इमानदारी को देखके यही कहेगा, अरे अंगूर कट करते हैं, क्योंकि वो ऐसी इमानदारी को करेगा, अरे वो बेवकूफ आदमी है, तो ध्यान हमेशा रखना, अच्छे आदमी हमेशा आपने काम पर फोकस करते रहते हैं, unemployed लोग जो politics करते हैं, वो एक दूसरे से बाते करके हैं, दोस्ती करते हैं, team बनाते हैं, जिससे कि उ honest person को परिशानी शुरू-शुरू में होती है, demotivation भी आता है, और वो सोचता भी है कि मैं थोड़ा dishonest हो जाओ, इनकी category में आने के लिए, लेकिन यदि आप नहीं हुए, believe me, in a last run of your life, it will be rewarded, maybe you are called a fool immediately, but not definitely, now, allowed दीन खिल जी, ने inflation control के अलावा, एक चीज ये भी की, कि धो extra property जैसे कि Post-Independent India के अंडर में आप देखें, Ceiling Act जो लगाया जाता है कि एक आप लिमिट में, जैसे 25 एकड़का एक बार लगाया गया था इंडिया के अंदर, इंदर गांदी जी के टाइम पर जब गरीबी अटाओ, कि नारे के उपर उन्होंने 1970 के बाद में, 1970 के बाद में जाएंगे नहीं, आपको लिमिट आपको परमीशन भी नहीं है, तो आप सोचेंगे भी नहीं खरीदने का, इसके लिए करप्शन भी नहीं होगा, punishment for corrupted officers ये बहुँ जादा important है, क्योंकि ये the officers में sorry बोल दिया कि मैं दुबारा नहीं करूँगा, ये नहीं, punishment बिलना चाहिए ये corruption के लिए, जिससे कि दूसरे लोगों को भी ऐसास होगे, हम ये दि करेंगे, तो हम भी grid and thrilled हो जाएंगे, ये वाला term basically मंत्री से संत्री का corrupt था, ये basically allow दिन की खिलजी के time पर भी पाया जा रहा था, और इसी लिए उन्होंने measures लिए हुए थे कि हमें control करना है इस चीज़ उस वक्त की सेना और expansion की इतनी भूक होती थी कि सेना को खिलाने के लिए बहुत सारा राजस लगता था, वो ट्रेजरी में पैसा आएगा कहा से, वो लोगों की tax से ही आएगा, तो ये सारी की सारी चीज़ें एक financial, prudential management में count हो जाती है, नौ दूसरे जो forms of corruption उस time पर चलते जिसको आप अपने answers में भी लिख सकते हो, वो मैंने अलग से यहां लिखे हुए है, नजराना, शुकराना, हकराना, जवराना, जवराना, नजराना का मतलब नजर में आ जाएं, officer की, कि भी हाँ ये एक contender है, तो नजराना मतलब किसी के भी पास जाते हैं, और एक precious gift लेके आपने हकीमती gift, कि नजर में तो तभी आएगा, जब कोई चीज समक रही है, तो नजर में आप उनके आगए, तो फिर आपी कोई चीज मिलेगी, चाहे वो, कोई भी government का allotment हो, या whatever they want to have, जिसमें आपको भी फाइदा है, और उनको भी फाइदा होगा, आपके फाइदे से Then, शुक्राना क्या है कि जब आपका काम complete हो गया, तो शुक्रिया कहने के लिए, Thanksgiving के लिए, आप not in cash, then in kind आप करने की कोशिश करते हैं, बड़ी गाड़ी, बड़ा घर, वगएरा वगएरा, कुछ भी आप कर सकते हैं Then, हकराना, यदि ये दोनों से काम नहीं वाना, तो आजकल officers ने कुछ इस तरीके से बनाना है, या नीचे की लोग जो होते हैं, उन्होंने इस तरीके से बनाना है, ये तो हमारा हक है, बाई, परसेंटेज है, ले नहीं है, राइट, चाहा हो 100 में से 30 हो, 40 हो, वगएरा वग इसा लगा दिया, उसके अंदर, मतलब घर में, एंटीरियर में, और अब उसके tremors थोड़े से आते हैं, या building की हालती खराब है, तो वो नीचे गिरने को हो लही है, तो जान से बड़ी क्या चीज हो सकती है, किसी की भी, तो order तो यहीं है, कि उसके खाली करके दुबारा से बनाया जाये, बट, corruption जैसे चीज ना हो, तो वो सरकारी building भी सबसे अच्छी, मजबूत building पहले से बन सकती थी, ट्राइवेट building से भी अच्छी बन सकती थी, बट, ऐसा हुआ नहीं, ऐसे ही जवराना होता है, कि जवर्दस्ती, आपको basically corruption करना है, कैसे कि आप किसी के भी यह यह उसके दिमाग में, उसको जवर्दस्ती मजबूर कर देती है, यह देने के लिए, रजनी कानत की एक movie है, जो मुझे शायद याद नहीं आ रही है, कि basically corruption के उपर बनाई थी, five day clearance करवाना है, वगरा वगरा, लास्ट में होने देके काम कराया, लेकिन फिल भी corrupted लोगों को चोड़ा नहीं, और शायद रहने अपने last में बेटे को भी खत्म किया था कि corruption के लिए मैं किसी को भी नहीं छोड़ूँगा, तो maybe रजनी कानत is a very famous hero in South India, and he is known for his value system, मतलब movies के अलावा वो अपना जो follow करते हैं एक उसे, action तो होते ही है जबर्दस्त, और उस वक्त कि जो अल और फूल उने बड़े पसंद थे, और दो-चार रुपे की कोई चीज आती है, तो वो corruption basically नहीं होती, उसे ज़रूर accept करते थे, तो जो साधरान gift होते है, कोई किताब gift कर रहा है, आपको कोई pen gift कर देता है, पचास सो रुपे का, तो वो corruption के रूप में नहीं माना जा सकता, ये greetings होता है, ये accepted भी होता है, इस पर case study भी आई होई है, UPSC ने पूचाए कि एक aspirant, दूसरे aspirant से पूच रहा है, या officer, officer से पूचाए कि चोटे-पोटे gift लेने में क्या गाटा है, हलांकि हर कोई तो progress के बारे में सोच रहा है, कोई किसी से मिलता है, एक social भाव भी होता है चोटी-मोटी चीज़ें accept करने में बिलकुल कोई problem नहीं है, problem थाप होती है, जो बड़े-बड़े gift, लाकों लोगे gift आप accept करते हैं, कि किसी मन में तो ये बात होती है, कि कहीं में gift कर रहा हूं, तो take भी होगा, Thomas Roy का episode बहुत famous है, जो उन्होंने अपनी किताब में भी indoctrinate क दिया, उन्होंने ये लिखा कि जब मैं दरवार में गया, मुगल इंपायर के time से पहले, तो मुझे basically एक gift लेके जाना था, या किसी के भी लिए लेके जानी चीज़ें, तो वो बहुत साधार सी थी, मेरे ओपर ध्यानी नहीं दिया गया, मुझे ignore कर दिया गया, only because of the fact, कि म मेरे दिये हुए gift में दम नहीं था, तो ये उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, और ये बहुत highlight भी हुई थी चीज, उन्होंने कुछ चीज़ें और लिखी कि बड़ी मचली छूटी मचली को खा जाती है, बड़ा आदमी छोटे आदमी को खा जाता है, और कि सभी को ख लेकिन हिंदी से निकला हुआ है, लूट वर्ड पहला Oxford में बना जो की corruption में है, और आप कभी corruption में यह लिखना चाहें, तो ये बिल्कुल लिख सकते हैं, मेरे वीडियो के बेस्ट और इसके बारे में और भी कुछ internet पर है, वो भी आप एक्स्टा पढ़ना है तो पढ़ सकत हैं, जब हमारे यहां पे लडाई चल रही थी, फस्ट वर अफ इंडिपेंडेंस के ताइम पर मुगल इंपायर के ताइम पर मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, रॉबर्ड क्लाइब का नाम बहुत आता है, अब बैटल अफ प्लासी के बाद में आपको बताईए, 1757, जो की 100 साल जस्ट पहले था, फस्ट वर अफ इंडिपेंडेंस 1857 से, तो रॉबर्ड क्लाइब बिसिकली उस टाइम पर कंट्रूल किये हुए थे सारी चीज़ है, अब उनका दूसरे ब्रिटिशर्स डवलपमेंट क्या थे, मैं उसमें नहीं जाओंगा, लेकिन उनके उपर मुगंदमा चला बिटिश के अंदर, प्रिटेन के अंदर, कि 2,34,000 बिटिश माउंट उन्होंने रिश्वत ली है, इंडिया के रिच पीपोल से, और रॉबर्ड क्लाइब ने अपनी किताब में ये बात लिखी है, कि हाँ, मैंने ये चीज़ ली, मेरे पास बड़े के पास, रॉबर्ट क्लाइब ने ये तक बुला कि मैं चाहता, तो ये रकम करोणों रुपे में हो सकती थी, लेकिन मैं ऐना ऐसा क्यों नहीं किया, इस पर मैं भी ताजिव करता हूँ, वाइडिटिंट आ दू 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 दिस, आम अलसो इस अधिए और रॉबर्ड क्लाइ इंडिया के उपर जो अटैक था, वो बहुत अच्छे तरीके से करते थे, ब्लैक होल ट्रेजेडिवी है, जो इस्ट्री वाले टीचर आपको भी पढ़ाएंगे, मैं इसके अंदर में जाने की कोशिश नहीं करूँगा, तो यहाँ पर बैसिकली जब वो वापस आये, तो उन्होंने अपने जो पुराने टाइंग को याद रखाया, मेरे उपर केस चला था, तो दुबारा जब रॉबर्ट क्लाइव के एंट्री हुई इंडिया में, तो उन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश की, करप्शन को, और उन्हीं के थोड़े से ठाइम के बाद, कॉर्न व सिविल सर्वेंट्स होते हैं, तीन हजार रुपे, बहुत बड़ी रकम होती है, बहुत बड़ी रकम होती है, आज के साब से मनलब साथा गलाग रुपे हो जाएगा, तो वो देते थे और कहीं न कहीं इंटरनेशनल स्टेडीज में, ये पाया गया है कि इस्ट इंडिया कं और फाइदा किसको होता था, ओफिसर्स को, और तो और फेक पासेज, ड्यूटी पासेज, उस वक्त ही बनना शुरू हो गए, 1680C से आगे जब इस्ट इंडिया कंपनी यहां पर आई, तो थॉमस रॉय ने तो इंप्रेस अपॉन करने की कोशिश की ती दरबार में जाके कि हमें यहां पर व्यपार करना है वगरा वगरा लेकिन उन्हें उस वक्त तो नोटेस नहीं किया, लेकिन दिरे-दिरे करके वो समझ गया है कि यहां के राजा चाहते क्या है, राजाओं को बेसिकली जना अंग्रेजी देशी, जो अंग्रेजी शराब जोती, बड़ी- इस वाले एंशियंट इंडिया के एपिसोड के बाद में हम लोग थोड़ा सा मॉडन इंडिया की तरफ मूव कर जाते हैं, मैं छोटे-छोटे डवलप्मेंट लेते हुए चल रहा हूँ, हो सकता है कि मैं कलेक्टिवली से दुबारा लेके हूँ, किसी और एपिसोड से कने पर हमें कुछ एक बेसिकली एपिसोड देखने को मिलते हैं, मैंने कुछ चीज़ यहां लिखने की गोशिश की हैं, मैं और भी इसमें नीचे लिस्ट लेके आऊँगा, जैसे कि आपको भी थोड़ा प्रेशर फील ना हो, और मुझे भी एक साथ एकदम से पीर प्रेशर न तो cash for question एपिसोड मनदब पार्लेमेंट के अंदर कुछ ऐसे question पूछना जिससे की government को embarrassment लगे, उस वक्त ये question जो था वो basically, ease for releasing the imported gold को लेके था, जिससे की gold के prices को और जो total inflation है उसको control किया जा सके, रूपी की value को हम लोग control कर सके, तो pressure बनाने वाली बात थी, उस वक्त basically प्रिजान हुए इस चीज को लेके और भी कही सारी चीज़ें मैं बताऊंगा, then first defense jeep scam, उसी time का है, LIC scam case, मारूती कार tender scam, Bofors scam, हर्चब मैता, cash for vote, now आज की rate में हम बहुत recent in the years में जाकर देखने हैं, तो आधर्ष का गोटाला, sting operation, coal scam, 2G scam, इस सब हमें UPA के time पर देखने क मिले, सवाल इन सारे के सारे scams की list को देखने के बाद में आता क्या है, कि एक ही political party लगबग, यदि हम total मिला के देखें, तो more than half of the years of independence country के उपर राज की है, and initially 15 साल तक तो without any challenge, 1975 emergency लगी जनता party government less than 2 years time के लिए आई, इतने सारे scams one after another, freedom struggle में रहने वाले लोग, जो अपने ल लोगों के लिए अपनी अजादी के लिए जान दे सकते हैं, वो corruption में आ रहे हैं, उनसे जादा ethical example कोई होना भी नहीं चाहिए, ऐसा लोगों के अंदर से आ रहा था, या उस वक्त के प्रधानमंत्री की नजर अंदाजी से आ रहा था, या फिर एक ये collective effort था, या फिर कोई और भी सरकार होती, तो वो भी ऐसा ही करती, ये सारे के सारे सवाल आपके दिमाग में आने चाहिए, आपके दिमाग में ये भी आना चाहिए, कि मैं आज तयारी कर रहा हूँ, इसकी मुझसे बड़ा honest person, आज की rate में कोई हो नहीं सकता, लेकिन, क्या मैं IS या IPS या IPS ये कोई गहन मुद्रा में डालने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि आपकी जो, basically age है, उसमें जोश है, नई उमंग है, और क्या कहूँ, नया कून भी है, और कुछ भी करने का जज़वा है, country के लिए, अपने लोगों के लिए, लेकिन maturity, क्या होता है कि age के साथ में ही आती है, जैस आप matured होते जाएंगे, वैसे वैसे आपको चीज़ें और भी जादा clear होती जाएंगे, और matured आदमी की बाते सुनना बड़ी भरकम हो जाती है, लेकिन matured आदमी उसको flavor के रूप में बताए, एक light analogy के रूप में बताए, तो एक entertainment का source भी बनता है, और लोगों को उनकी बात भी समझ में आ जाती है, यह ओपर मैंने आपके सामने नाम लिखे है, पहले मैं बता दूँ कि H.T. Mudgal, V.K. Krishna Menon, T.T. Krishnamachari, Lalit, Narayan, Mishra, यह सब लोगा associated है, जैसे H.T. Mudgal, साब जो थे, वो cash for question scam को लेके थे, जिनको हटाने के लिए, नहरू जी ने बिचिकली इंस्टिट् कर दी थी इंकोरी, लेकिन उससे बहले उन्होंने रिजाइन कर दिया, मलब, he was member of parliament, and V.K. Krishna Menon first defense scam, jeep की scam में आये थे, jeep का scam क्याना बेची के लिए हमारा war चल रहा था पाकिस्तान के साथ में, और हमें jeep की जरूवत थी, इतन, right, हमने import करने की कोशिश की, कुछ बेक्दम खसता हालक में jeep में आई, और पैसा सारा का सारा कहां गया, उस चीज़ को लेकर, committee भी बैठी, parliament की inquiry करने के लिए, वो धूल में भी धब गई, V.K. Krishna Menon का नाम उचला, फिर बाद में वो defense minister भी बन गए, और नहरुजीन ने सारी चीज़ों को नज़र अंजाज करके रखा, ये चीज़ें I will tell you in detail, इसी sequence में Bofor scandal की भी बाद होती है, राजीर मान्दी जी की government topple up हो जाती है, इतिक्स GFP4 में तो जब political corruption की बात हो रही होती है, कोटलिया की बात के साथ साथ, तो इंडिया के अंदर में इतने बड़े-बड़े corruption के जो cases हुए है, जिनमें सरकार change हो ज हमें defense के अंदर में कुछ तोपे, cannons use करनी है, तो उसका नाम था 155 mm hovitzer guns, जो कारगिल के टाइम पे 1999 में use हुई थी, और कहा ये जाता है कि इन तोपों के गुले एकदम precise location पर ही जाका गिरते थे, target को fulfill करते थे, बड़ एनिवे, 410 guns जो थी, cannons जो थी, वो लानी थी, और इसमें मुद्दा था कि जो middleman ship है, उसको 64 करोड रुपीज दिये गए, तो ये पूरा का पूरा जो episode है, वो चलता कैसे है, इंद्रा गांदी जी का assassination हो जाता है, 1984 में, और उसके बाद, राजीव गांदी जी एक च थे, थोड़ी सी training उनकी हुई थी, एशियाट, गेम्स वोगेरा को लेकर, कि कैसे management करना है चीज़ों का, बड़ जितना political training एक तरीके से उनके ब्रदर को हुई थी, जो खतम हो गए थे, सर्जे गांदी, राजीव गांदी जी जी पॉलिटिकल डवलप्मेंट्स, जब राजीव गांदी जी को भी खतम कर देंगे, और संजे गांदी जी तो खतम हो ही चुके थे, उससे पहले काफी harassment हुआ था, जो दो साल से कम की सरकार आई थी, जंतापार्टी की, अभी इस वाले development पर जब हम आगे चलें, तो 86 के टाइम पर दुवारा जब राजीव गांद ज्यादा seats राजीव गांदी जी को उस election में मिली, ऐसा नहरु जी के टाइम पर नहीं हुआ था, ऐसा इंद्रा गांदी जी के टाइम पर 1971 के लास्ट में जो election हुआ था, 72 से प्रीपॉन करा के, तब भी इतनी वपिंगली हाई seats नहीं थी, तो ये एक बहुत बड़ा record था, जो राजीव गांदी जी ने उस टाइम के लिए ब्रेक किया, और राजीव गांदी जी इसे बड़ी उम्मीद है जाई, और एक Mr. Clean की तरह वो निकल कर आए, और काला गांडी के अंदर में उन्होंने एक lecture दिया, उसमें ये बोला कि 85 पैसा एक रुपे में से गाइब हो ज जाता है गरीब हो तक पहुंचने वाला जो पैसा है, तो भी हमारी एक बहुत बड़ी सक्सेस होगी है, और लोगों ने इस चीज़ को समर्तन भी दिया, जैसे गरीब हटाओ के स्लोगन पर इंद्रा गांदी जी ने गेम खेला था, यहां पर कर्रप्शन को लेकर राजीव जी गेम केलना चाहते थे, लेकिन उनका experience थोड़ा सा जाधा था, struggle बहुत जाधा था, क्योंकि नहरु जी भी 64 के बाद चल बसे थे, जब चाइना का basically वार हम लोग हार गए थे, तो उस टाइम पर इंद्रा गांदी जी इंफर्मेशन राटकास्टिंग मिनिस्टर हुआ कर और वीडियो में पहले cover कर चुका हूँ, basic structure जब मैं ने cover किया था, तो वहाँ पर भी यह चीज़ बगाई थी, अभी जब वापस लोटते हैं, तो राजीम गांदी जी ने एक साल तक corruption की ऊपर काम करने की कोशिश की और finance minister उस टाइम पर बनाया था, VP सिंग को, विश्वना परताफ सिंग आपको पता है कि वो प्राइम मिनिस्टर भी बने थे 11 महीने के लिए, और basically finance minister किसी को भी बनाया जाता है, प्राइम मिनिस्टर जो बनाते हो, बहुत खास, trusted person होता है, और VP सिंग भी उनमें से एक थे, और जब वो finance minister बने, तो corruption को खतम करने के लिए anti-corruption drive के तोर पे, उन्होंने जो text चोरी करने वाली कंपनिया थी, जो बड़े-बड़े corporate house से, उनके उपर rate दलवाना, जो ED के डारेक्टरेट थे, वहाँ पर भूरेलाल जी को बैठाला गया, विनोत पांडे जी को finance secretary के रूम में लाया गया, और ये लोग दिन रात काम कर रहे थे, अब इसकी वज़े से ये भी हो सकता है कि इतनी बड़ी political party है, उनके नाते रिस्तिदारों की बड़े-बड़े corporate house हो सकते हैं, company हो सकती है, pressure प्राइम मिनिस्टर के उपर आने लगा, कि भई, आप हमें इतना साथा परेशान कर रहे हैं, business को लेके, tax की बागतों को लेके, ज समाल दीजिए, अब वीपी सिंग बोले कि आपने हमें finance minister बनाया था, हमने काम भकूभी किया, आप क्या रहे हैं, defense mantra ले समाले, तो हम defense mantra ले समाल लेते हैं, जब वो defense mantra में पहुचते हैं, तो कई सारी चीज़ें ऐसी चल रहे हैं हिंदी party के अंदर, कि राजीव गांधी से क के कलीक थे, दून स्कूल में सासा पड़े थे, तो वो सारे के सारे लोग cabinet के अंदर में बहुत key role play कर रहे थे, नजदीगिया प्राइम मिनिस्टर के साथ में, मेडिया में दिखाई देती हैं, तो सारे के सारे लोग उसी frequency को follow कर रहे होते हैं, तो party के जो पुराने लोग थ टाइम आया है, उसमें आप मजे कर रहे हो, वो आप enjoy कर रहे हो, यह basically पहला indication था राजीव गांदी जी को, कि उन्हें सारे लोगों की aspirations, जो political party के अंदर में members हैं, उनको एक साथ लेके चला चाहिए था, अभी यहाँ पर एक चुठी, जो basically बाद में यही समझ में आया कि पर अपना मुखर जी को expel कर दिया राजीव गांदी जी ने, क्योंकि वो उन members के साथ में थे, जो राजीव गांदी जी के ऊपर गुसा कर रहे थे, कि आप youngs को बहुत जादा बढ़ावा दे रहे हैं, हमें बिल्कुल ignore करके रख दिया है, हमें cabinet के अंदर में कोई भी जगे नहीं है, एक सवा साल में राजीव गांदी जी ने 26 टाइम cabinet के अंदर री शफलिंग की थी, अब उस री शफलिंग के अंदर मैं वहाँ पर जो अरुन नहरु जी हुआ करते थे, उनको भी cabinet में जाएके नहीं थी, तो अब जो यंग लोग थे, वो नाराज होने लगे, एक यंग मैंशिप जब होती है, प्राइम मिनिस्टर की रूप में जब देखने को मिलती है, तो एक ऐसा भी होता है कि जो ओल्ड परसन होता है, वो बहुत जल्दी हिलता नहीं है, बहुत जल्दी लोगों को बदलता नहीं है, लेकिन यंग परसन, चार लोगों को सुनने के ब लेकिन योगी जी को नहीं अठाया गया है, वो काम कर रहे हैं, उनकी एचीवमेंट्स निकलके आ रहे हैं, तो बिसिकली एक सिक्के के दो बैलू हो सकते हैं, यह बास सही है, लेकिन किसी भी डिसीजन के ऊपर टिकना, यह हमेशा के लिए ठीक है, आप UPSC तयारी कर रहे हैं, एक साल नहीं हुआ, दूसरे साल नहीं हुआ, तो छोड़के आप राइवेट सेक्टर में करने लगे काम, में भी हो सकता है, गर्मालों को जरूआ था हूँ, लेकिन फिर भी आप कोशिश करते रहे, ऐसा भी होता है, कि यदि वास्तम में बात दो ही अटेम्ट में बन जात तो UPSC का एस्परेशन हो, एस्परेंट हो, या फिर वो एक प्राइमिन चर्चे को करेश ऑफ कन्विक्शन होना बहुत साथा जरूरी है, तो अभी इन सक चीजों को लिखते हुए, मैं कहानी सुनाता हुआ चला गया था, इसमें कई सारे ऐसे पॉइंट हैं, जो मुझे इसमाल के रहना चाहिए, लेकिन सेतारे पूरे के मुरे घरदिश में आने लगते हैं, वीपी सिंग जैसे ही फाइनेस मिनिस्ट्री से, डिफेंस मिनिस्ट्री में शिफ्ट हुए, उसके कुछ दिन बाद, एक खुलासा हुआ, फेर फैक्स इस्पाइंग कंपनी का, जिसको वीपी सिंग जी ने, जो उन्होंने एक्सप्ट किया, दो जजजेस कमेटी की एक इंक्वारी कमेटी बैठाली गई थी उनके लिए, कि जो फेर फैक्स इस्पाइंग कंपनी है, यूएस के दोरे पर जब बूरे लाल जी थे, जो इन्फोर्समेंट डारेक्टर, डारेक्ट इस मिनिस्टर और देता है और इसकी ख़बर किसी को भी नहीं है, मीडिया को ये बात पता लगी, तो पारलियमेंट के अंदर में ये बात बहुत ज़ादा तूल पकड़ दे, लेकिन तू जजजेस कमेटी के अंदर विशुनात परताव से वीपी सिंग ने ये बोला कि हमा का खत्रा पकड़े जाने पर वो अलग है, इसलिए हमने ऐसा किया, और Fairfax मशीन को भी जो कंपनी है Spying, उसको हमने आउट राइटली पैसे नहीं दिये, उनको ये ही बोला कि कोई भी केस आप पकड़ते हैं, और उसका जो एमाउंट होता है, उसका 25% हम आपको दे देंगे तो अपनी जेट से हम कुछ भी नहीं दे रहें, आप कुछ पकड़के लागते हैं, जिस काम के लिए आपको इंवल्व किया गया है, उसमें 75% आपको मिल जाएगा, हालांकि ये बात रफादफा हो गई, लेकिन Fairfax Spying एपीसोड से VP Singh चिड़ दे राजी गान्दी जी से, और VP Singh जी ने मन बना लिया था, कि मैं अब बेसिकली इनका परताफास करूँगा, और इनको काउंटर करने की कोशिश करूँगा, इधर अरुन सिंग, अरुन नहरू, ये सारे के सारे लोग थोड़े से राजी गान्दी जी से नाराज होते जा रहे थे, अभी जब VP Singh को Fairfax एपीसोड का रेपलाई देना था, उनके हाथ में भी एक अच्छी खासी एपीसोड आ गई, वो एपीसोड था पंडुबी का, एक मीडिया को इंटरव्यू देते, मीडिया चैनल को इंटरव्यू देते, वक्तुवी पी सिंग जी कह रहे हैं, कि पता नहीं ये पंडुबी हुई थी, राजी बंदी जी की टाइम पे, मामला था, इसके अंदर में कमीशन खाया गया है, और शक ये था, कि कॉंग्रेस पार्टी की जो डाइनस्टी है, बेसिकली नहरू परिवार, राजी बंदी जी या इनके जो स्विस बेंक एकाउंट हैं, उसमें ये पैसा मेडि मेंन ने जमा किया है, अब उस मेडिल मेंन का नाम मैं भी आपको बताता हूँ, उतवियो, कुत्रोची, जो 2013 में खतम हो गया, उससे पहले CVI की इंक्वेरी बैटी सब कुछ हुआ, सारे का सारा मामला खतम होता चला गया, लेकिन कॉंग्रेस से BJP में जो शिफ्ट हुआ है, उन सब में करप्शन भी एक मुद्दा था जिसको हाइलाइट किया गया, बार बार जब जब BJP की गयोवर्मेंट आई, तब तब उन्होंने उस चीज को निकाला, मूदी जी की सरकार्मी जब आई थी, तो उन्होंने ये बोला कि हम काला धन, स्विस बैंक से पहली बाद त सके हैं, amount और नाम, कोई भी एक दूसरे का नहीं जान सकता, RTI जैसे चीज उसकी उपर apply नहीं होती, बहुत सारे चोड़े चोड़े development होते नहीं हैं, लोगों को खुश करने के लिए, लेकिन सभी को बता है, ये arrangement बहुत ज़रूरी है, जब चुनाव लड़ले होते हैं, तो लगब हर कंट्री की बात कर रहा हूँ, ये एक बिसिकली democracy is a necessary evil, जो है, ये statement अपने आप में बहुत घहरा है, और ये evil एक political campaign से भी निकलता है, टेक्स के अलावा, corruption जो होना, जो एक root cost आया जाता है, वो इसलिए है कि political campaign में बहुत पैसा रगता है, ये पहले भी में बता च सब्सक्राइब को खुश करना ही होता है, coming back, थोड़ा सा बीच में ऐसे normal lectures हो जाते है, बाते हो जाती है, वो जरूरी भी है, हो सकता है कि सायद cement के अंदर में rate इसलिए ही मिलाया जाता है, कि मजबूती रहे, पूरा का पूरा cement ही अपने दे दिया, lecture ही दे दिया, content दे दिय और बीच में आपको ऐसा लगा करें कि मैं थोड़ा सा speed में आ रहा हूं, या बहुत slow हो गया हूं, तो आज कल YouTube के उपर speed change करने का टहता है कि 1.25 कर पाएं, या उसे और भी slow करके 0.75 पे ले आएं, though I am moderately fine, whatever speed you need to absorb the content that I am delivering, and I am speaking in that same sense, okay, now VP Singh, अब basically Fairfax को उन्होंने counter किया HDW सब्मरीन केस से, और अब वो defense ministry से resign करने का मन बना चुके थे, और defense ministry से जब उन्होंने resign किया, तो letter में लिखा, सीधा का सीधा, प्रधान मंतरी को, राजीदांदी जी को, कि हम दोनों के जो सोच है, जो विचाफदारा है, जो thinking है, वो match नहीं करती, इसलिए में resign कर रहा हू वो इसी बात को लेके किया है, कि जो सब्मरीन केस है, जो बूफोर्स केस है, उसमें पैसा दिया गया था, उन्होंने कुछ नाम भी लिए, वो नाम, basically कई सारे थे, उतवियो कौतरोची को मिला के, लेकिन उससे पहले मैं बस एक छोटी सी चीज ये बताना चाहूँगा, कि उसवक्त बंबे डाइंग एंड रिलाइंस का भी केस निकल के आया था, अमिता बच्चन अपने भाई के साथ में वहाँ पे थे, तो एंटी वीपी सींग थे दोनों एक दूसरे के, जब अमिता बच्चन की सीट वहां से खाली होई, और इलाबाद के सीट ये मागा जाता और शुनीर सास्त्री, जो लाल बहादुर सास्त्री के बेटे हैं, उनको फिल्डिंग पे लगाया, अगेंस्ट हिंगी वास कांटेस्टिंग इलेक्शन, इधर बंसी नाम भी हुआ करते थे, कफी फैंबस परस्नेरिटी, यूपी के अंदर में उनके, बिसिकली, कफी आग चलके 89, 90's में चुनाव जब हुए, तो इसी करप्शन के मुद्दों को लेते हुए, जो राजीव गांदी जी की लीड में, कॉंग्रेस जो है, वो हार जाती है, राजीव गांदी जी इस दो सबसे जादा सीटों से आय थे, 96 सीटे थी, और उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे ज्यानी जेल सिंग जी, ज्यानी जेल सिंग जी भी कही न कहीं राजीव गांदी जी से नाराज थे, सरदार थे, आपको याद होगा कि सरदार नहीं, मेसी गली मारा था किसे, इंद्रा गांदी जी को, और सरदार जी ने इसलिए मारा था, क्योंकि जो सिक्खों की सेंट से वो शाहिद इंद्रा गांदी जी समझ नहीं पाई थी संजे गांदी जो उनका बेटा था उन्होंने एक बंदे से दोस्ती की थी जो मसल में था जिसका नाम दा जर्नेल से बिंडर वाले दो एक मसल पावर हो सकता है लेकिन पंजाब में सिक्कों के अंदर में उनको जैल सिंग भी जैल सिंग भी जैल से खुश नहीं थे और जैल सिंग जी ने भी वीपी सिंग को एक बार बुलाया था कि आप प्रधान मंत्री बनना चाहते हैं मैं आपको शप्र दिलाओंगा आपके पास तो कई MPs का सपूर्ड भी है लेकिन वीपी सिंग साभ ने बना कर यह हो सकता ही है मेरे को नापने की कोशिश कर रहे हूं इसलिए ऐसा बोल रहे हैं और उस वक्त के आर्वेंकेट रमन वाइप प्रसीडेंट भी उगा करते थे उनका भी अपने आप में नाम आ रहा था कि उनको भी प्रधान मंत्री बनना है ऐसे कई सारे नाम है एंडी दि जी का भी एससीनेशन कोईबटूर परेंबदूर पार्क में चेन्ड़ी के अंदर ना हो गया था श्री लंकन एपिसोड से कनेक्टिड होते हुए इसकी बात हम कभी और कर लेगे श्री लंकन एपिसोड की तो यह जो करप्शन का मामला है दो हजार तेरे तक चलता रहा ले 28 के बाद मैं कॉंग्रेस के बहुत अच्छी दिन नहीं थी और उससे पहले भी पहुने दो साल के लिए जनता पार्टी पहले आई थी और अपकी बार जनता दल आई जनता पार्टी जनता दल अलग-अलग हो जाते हैं यह जो बना था जनता दल VPC के साथ मैं BJP आई सपोर् बनी और जब सरकार बनी तो फिर यह करॉप्शन के बुद्धे हैं बहुत अच्छे तरीके से हाइलाइट होते रहे लिए हम लोग और आगे चलिके बात करें हैं तो हलंकि यह काफी डिटेल में चली जाती है चीज गवर्नेंस में चली जाएगी यह और इसको अंदर जाने है चित्रा सब्रोमन्यम जो उस वक्त बिसीकली स्वेडन में ही थी जब क्लीन चेट मिल भी जाती है राजीव गांदी जी को थर्टी मेंबर्ड जॉइंट पार्लियमेंटरी कमेटी बैठाली गई थी इस एच डी डवलू और जो बिसीकली हॉविजर गन के एपिसोड को इ वहाँ पर कोई मेडिल में नहीं है कि जीकों भी कोई पैसा नहीं गया लेकिन ये जो मीडिया है इस्पेशली नीजुस पेपर मीडिया हिंदी हिंदू नीज़स्पेपर एंड चित्रा सुपरमनिम्सवामी तो उन्होंने यही इंक्वाइरी करके बताया कि पिटको एंड स पिटको जो है वो जेपी हिंदुजा गुरूप की है एंड ये चड़ा की थी एंड एए सर्विसेज बाद में पता चला उस वक्त पता नहीं चला उतावियो कुत्रोची जो 2013 में कतम हो गए नौ उतावियो कुत्रोची कौन है यह बेसिकली इटेलियन रूट से फ्रेंड एंड लाइक फैमिली मेंबर बन जाते हैं किसके कॉंग्रेस के सॉन्या गांदी जी के लाजीव भांदी जी के ठीक है तो यह पैसा बेसिकली इनके त्लू जा रहा था स्विस बैंक में एक ड प्रोची क्यों फार को प्रोची यह दू नाम थे जो कोड़िड वर्ड में लिखे जाते थे उस डाइई में जो हाथ लगी थी और तो और जब वीपी सिंग साहब इलेक्शन के लिए केंपेंड कर रहे थे तो वहां पर जो एकाउंट में नाम राजीव गांदी नहों के ल सिम्बल हो एलेक्शन के लिए होता है वह वह जैसीन तो यह वाला जो नाम वहीं होता था और इडली का दमाथ करप्शत व tackling वागरा इसके और व recoil कम लिखे और इक करोण रुप्या लिया है लेकिन यहां पर यही बास समझने वाली है कि करप्शन इतिक्स पॉइंट व्यू से यदि हम देखें तो यह पॉलिटिकल करप्शन का एपिसोड इतना बड़ा हो जाता है कि उसकी वज़े से सरकार चेंज हो जाती है तो आप लोगों को एडवाईज है कि जब भी आप लिख रहे हूं तो अपने कॉस्चन के अंदर में कंटेंट को लाने के लिए इन सारे सारे डवलपमेंट को इजिस्टिट फॉर्बिट में बिना किसी का नाम मेंचन किये एसेंस जरूर लिख लें so that आप अंसर में उसी को या तो gap create करके उसकी requirement create करके उसे लिख पाएं या substantiate करने के लिए examples दे पाएं कि हमारे post-independence इंडिया में ऐसा-एसा हो चुका है और current में क्या-क्या और हो सकता है या होने की संबाब में है say for example जब 60s के आइडिया पहली बार आया था उमबर्समें का तो उमबर्समें स्वेडन से निकल गया इडिये इस्टिउशन संस्क्रत से लोगपाल नाम basically suggest किया गया था जो नहरू जी के टाइम पर ही था और उसको लाने की अन्ना हजारे ने भी कोशिश की 2011 में जिनको करफशन कूसेडर के रूप में देखा रहा लेकिन आज की डेट में भी कोई बहुत वाइडल इस्टिउशन तो लोगपाल जैसे सेंटर में नहीं है लोग का योगता किसी चूटे-चूटे स्टेट में देखने को मिल जाता है उनको भी कोट ग्रिल करता करता है कि काईदे में रही है तो यह तो हालात है आगे चलते हैं हम लोग तो हर्शत मेहता स्कैम हर्शत शांतिलाल मेहता स्कैम यह एक दूसरा बुफोर केस के बाद में बुफोर स्कैम के बाद में दूसरा वह बड़ा स्केम है जिसकी वजह दे सरकार चेंज हो जाती है इस हर्षब मैता स्केम बिसिकली ये एक पेशे से तो श्टॉक ब्रोकरी था और इस आदमी के नाम पे इस स्केम का नाम पढ़ा ना की प्रूडक्ट के पीछे हलांकि कहने को तो गवर्मेंट सेक्यूरिटी स्केम भी बोल देते हैं and in one of the conference of the lawyer of हर्षद मैता, it was told that it is not हर्षद मैता स्केम, it is not government सेक्यूरिटी स्केम, it is पीवी नर्से मार रहा हो स्केम तो इसकी पूरी की पूरी बैग्राउंड क्या है लेकिन उस बैग्राउंड में और भी कई सारे तार करेक्टेड होते हैं तो मैं आपको उस पूरी की पूरी सेनेरियो को थोड़े से जिस्टेट फॉर्मेंट में बताने की कोशिश करूँगा 1991 1992 के टाइम पर आपको पता है कि केवल और केवल साथ दिन का हमारे पास रिजर्व रहे गया था जो ओयल इंपोर्ट हम करते हैं उसके पैसे देने का इसका मतलब यह है कि वो पैसा ही भी खतम हो जाए तो हमारे पास जो ओयल है वो आना बंद हो जाए पूरी की पूरी economy, transportation, सब कुछ रूप जाए अब इस time पर इस चीज़ को rescue करने के लिए कई तरीके के ideas आने लगे तो एक idea ये भी था कि हम जो customs के दुरूज जो सोना पकड़ा जाता है कई सालों से पकड़ा जा रहा है वो इतना सारा इखटा हो चुका है कि port oil वाली चीज़ को address कर पाए अब उस वक्त के basically RBI governor basically हुआ करते थे S. Venketraman S. Venketraman and Manmohan Singh ji जो बाद में अभी प्रधान मंत्री बने जिनको तो recent years में आप जानते ही होंगे वो पहले economic advisor थे UGC के chairman भी थे and फिर finance minister बने और फिर बाद में जाके प्रधान मंत्री बन गए जब Sonia Gandhi ji election जीती थी 2003-2004 में और Sonia Gandhi ji प्रधान मंत्री ना बनके वो एक ऐसे person को लेकिया है जिसको बाद में लोग accuse करते थे ये जो person है ये तो puppet prime minister है ये किसी के इशारे पही काम करता है जो madam कहती है वही ये लोग follow करते हैं अनिवे आम नौट गई इंटो इट बट पीविन इस जो मन्मुहन सिंग साहब है वो एक पॉलिटिकल कल्ट ना होक है I will say कि finance economy को basically knowledge रखना he has very good idea तो उस टाइम पर जो गवर्नर थे उस टाइम के प्रिटिकली वेंके ट्रमन जी वन्मुहन सिंग जी इन्होंने basically सुझाया इस idea को कि ऐसा कर लिया जाए तो possible हो सकता है यदि calculation और digit की यह बात करूँ तो 20K reserve पहले बात कोई और उसको bank और Japan and Switzerland के bank में इसको रखा गया UBS नाम की bank में और कुछ पैसे लाने की कुशिश की गई लेकिन उससे कुछ फाइदा हुआ नहीं इसमें एक चीज और है कि यह जो रूपरे का बन रही है इस वाले idea को लेकर इस idea को parliamentary approval या cabinet approval नहीं था और इसको चूरी चुपके से किया गया और कैसे एरपोर्ट पर गाड़ियां लगी हुई थी और कैसे बहुत जादा बड़ी security के under में ये सारी की सारी चीज़ें हो रही थी इसको जर्नलिस्ट शंकर आयर में बहुत अच्छे तरीके से बताया है कि मैंने कैसे air traffic control ATC में जाकर बूशा कि ये फ्लाइट नहां जा रही है कैसे जा रही है बहुत साफ हो चुका था ये ऐसा हुआ है और ये बाद में जब मेडिया में कुलास हुआ लोगों को पता चला तो ये पीवी नरसिमा राओ के उपर ही एक जिम्मेदारी आ रही कि इसका जवाब दे कि बिना approval के country को dark में रखे इस पैसे के बदले में जो import oil की जो problem है उसको कैसे address किया जा रहा है ये तो एक idea हुआ दूसरा idea economy, economic downturn को address करने का ये था कि IMF से हम loan ले ले है IMF के chief Michael, Rajiv Gandhi जी के time पर 1988 में आई थे और उन्होंने बोला था कि current account deficit इंडिया की बहुत बड़ी problem है इसको आप solve कर लिजे, IMF के अंदर में 80% से ज्यादा vote power है US की और US उस वक्त Gulf War जो countries है, Iraq, Kuwait and all Saddam Hussein के episode को लेके पढ़ा हुआ इंडिया के relation इन countries जो oil exporting countries है, उनके साथ में अच्छे थी और relation को खराब भी नहीं करना चाहते थे, लेकिन US ने इंडिया को बोला, क्योंकि जब इंडिया ने IMF को approach किया loan के लिए तो US ने ये बोला कि हमारे जो fighter jet है उनको आप अपने airport, Mumbai के अंदर में airport है वहाँ से passport था वहाँ पर आप landing करने की permission नेंगे refueling करेंगे और वहाँ से वह डारेक्ट उड़के basically attack कर सकते हैं Gulf war के अंदर में जितने भी countries थे वहाँ पर especially Iraq, इसका मतलब ये था कि इंडिया का participation US के jet को landing कराने को लेकर ये था कि हम war में involved हो रहते अगेंस्ट the oil exporting countries, जिनके हम एक तरहेंगे से friend माने जा रहेते हैं अब ये चीज ऐसी compulsion थी economy को लेकर कि PV नर्से मराओ ने इस चीज को accept किया और 17 तरिक 17th of June 1991 sorry January 1991 में US ने attack कर दिया Iraq के उपर, India became party to it and India was released with 1.3 billion dollars India की demand तो ये थी कि आप 2 billion का loan हमें दे दीजिए IMF से, लेकिन 1.3 billion मिला जो कि अपने आपने एक respectable amount था हमारी problem को solve करने के लिए, ये दो आइडिया gold reserve and हमारा gulf war में join हो जाना IMF से loan लेने के लिए, ये दोनों तो काम कर गए इसके साथ साथ में तीसरी एक और चीज़ हुई जिसका नाम हम लोग short में जानते हैं lpg liberalization, privatization and globalization IMF को ये पताता कि ये country है economy पूरी down है ये पैसा देगी कैसे लेकिन raw material तो है तो बस liberalization, privatization and globalization के थूँ economy के डोर को ले जाए economy के डोर कैसे खुलेंगे इंडिया उस वक्त license राज quota राज, permit राज जैसे चीज़ें रखता था इसका मतलब ये है कि आपको क्या काम करना है, उसके रिए license चाहिए, कितना काम करना है, कौन सा काम करना है, कितना product बनेगा हर चीज के ऊपर पाबंदी थी, जैसे आज कुछ लोग GST के ऊपर जो inspectors आ जाते हैं या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो रही है लगा देते हैं कि भी बड़े परेशान है business model को लेके, कि 10% से कम बच रहा है, कैसे business को sustain करें बट एनिवे, Modhi जी has every solution and I believe that he will be doing good for all the business people now, LPG यब इतनी बड़ी change हो रहा है, तो उसमें कहीं ना कहीं dk जिस तो आने लगेंगे यहां पर हरशत meta scam को लेकर, चीज़े कैसे connect होती है, कि जब LPG जैसी चीज, global companies के लिए आप अपनी country के दवार खोल रहे हैं, तो sensex is the manifestation of the health of economy, जो एकदम से उपर चला जाता है, नीचे भी आ जाता है sensex एकदम से उपर जाने लगा stock broker, सारे के सारे काम कर रहे होते हैं लेकिन एक stock broker, जिसका नाम था हर्षद शांतिलाल महता कहने से तो ये एक stock broker है, लेकिन इसके पास worldly sea face में 15,000 square feet का flat था, 30 गाड़ियं पार्क होने की अंदर जगे थी जिसमें Toyota Lexus उस टाइम की बड़ी famous गाड़ी थी, और हर्षद शांतिलाल महता को तो बेसिकली अमिताब बच्चन of stock market कहते थे, इसमें क्या किया, इसी टाइम पर कि जो RBI securities देती है banks को, RBI is bank of all the banks, तो उन्होंने SBI को 1700 1700, मैंने यहां पर इस चीज़ को codify किया हुआ है because this PDF as I mentioned earlier, कि मुझे यह देना ही पड़ता है 1700 100 करोड रुपीज की issue की थी, SBI को वापस जो show हो रही है, उनके पास entry वो हो रही है, 1154 करोड की यह around more than 500 CR 534 CR का जो deficit है, यह कहाँ था, SBI ने यह securities, हर्शतलाल मैता को loan पर दी हुई थी हर्शतलाल मैता को बुलाया गया जब यह gap पता चला कि भई यह securities वापस करो हर्शतलाल मैता ने बोला कि मेरा तो basically offices seal किये हुए है तो मैं वो तो नहीं दे सकता तो उनके बोला कैसे भी करके वापस करो हर्शतलाल मैता ने 500 CR की जो रखम एक check से अधा कर दे की कोशिश की और वो हो गई RBI भी वड़ी surprise जब पाद में आप भी याई के लोगों ने इसमें तेहकीकात की तो यह पता चला कि यह चेक नेशनल हाउसिंग बोर्ड एनेच भी से आया हुआ है जो अपने आप में और भी एक बहुत बड़ी भूल बुलाईया थी एकोनोमी को लेकर कि बहुत बड़े गुलवाल उसमें हो सकते हैं लाश्ट में जाके यह पता चला इसमें लाश्ट में जाके यह पता चला इसमें एक बहुत बड़ा स्केम था जिसको 24 अप्रेल उसक्त 1992 में यह रिवील किया गया था और धीरे धीरे करके जब जड़े साफ होधी चली गई तो हर्षट लाल बैता को अरेश्ट कर लिया गया इतना सारा पैसा हर्षट लाल बैता के पास है तो वकील भी आ जाएंगे जेट मलानी जी का नाम तभी से बड़ा फेमस हुआ लॉयर के रूप में तो उन्हें बेल तो मिल गई और वो एक वाइश्टार होटल में आके कॉन्फरेंस किये दो बार कॉन्फरेंस किये तो पहली बार में जो कॉन्फरेंस हुई तो उसमें ये बोला गया तैट यस दा मनी वास पे टू प्राम मिनिस्टर पीवी नर्सी महराओ इपनी रखम थी एक करोड़ इसको सुनकर मीडिया ने एक दम से हल्ला मचा दिया ये कैसे हो जाता है पीवी नर्सी महराओ ने जैसे राजीव गांदी जी उसको बना करते थे बोफोर केस को लेकर जो 64 करोड़ रुपीज आये हैं गए हैं वगरा यहां पर उन्होंने आउटरेक्ली बना कर दिया कि कैसे गए बात में जब गवर्मेंट की बोडी ने ये बोला कि जिस दिन हर्शत बैता बोल रहा है कि हम 1 CR देने के लिए गए थे 7RCR जो रेसिडेंस को का एंड्रस आफ प्राइमिनिस्टर हाउस है 7RCR वहाँ पर प्राइमिनिस्टर मौजूद ही नहीं थे देन दूसरा ही क्वेश्चन आया है कि ये एक करोड रुपे बैग में आ कैसे जाएंगे उसके लिए दूसरी 5-star होटल में कॉन्फरेंस के अंदर में ये डेमूस्ट्रेट किया सारे के सारे लॉयर्स ने कि एक और वीडियो होई पूरे के पूरे चैनल्स में ये चीज़ चली और कोड में भी ये चीज़ चल रही थी और जीपीसी भी इस चीज़ के लिए बैठी हवाला को लेकर हवाला का इसके में आपको बताऊगा कि कैसे इसे करेक्टिड है उन्होंने भी इस चीज़ को बैसिकली कंसीडर किया कि एक करोड रुपे बैक के अंदर कैसे आ सकत अब प्राइब मिनिस्टर पीवी नरसे मार आओं बहुत बड़े absolute majority में तो थे नहीं 544 में टूटल तो 545 existing seats होती है अभी बार्लेमेंट के अधर तो 544 उस टाइम पर थी तो उसमें से 249 seats ही केवल पीवी नरसे मार आओं के पास थी मतलब ऑदी margin थे अब उनको ये लगता के और भी दूसरे बुद्धे जहां पर प्राइम मिनिस्टर को घेरा जाए कॉंग्रेस को घेरा जाए तो यहां पर ही एक दूसरा स्केम आजाता है cash for vote scam मतलब आप MPs को पैसा भी तो दे सकते हैं आपके लिए vote करने के लिए ऐसा किया गया यह भी एक अपने आप में स्केम निकल के आगया कि freebies बाटी इसको हम schedule 10 के अंदर में anti defection law जो राजी गंदी जी की गवर्मेंट लेकर आई थी उसके अंदर में भी पढ़ते हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग किस तरीके से होती है गोड़े कैसे बेचे जाते हैं गोड़े का मतलब यह है कि MPs और घोड़ा को देख ले हरे हरे लाला घंदी जी को देख ले तो एक दम से दढ़खने तेज हो जाती है मुझे मिल जाए तो इसलिए यह हॉस ट्रेडिंग नाम अपने आप में popular हो जाता है नो यदि इन सब चीजों के आगे चलते हुए यदि हम ये connect करने की कोशिश करें कि PV नरसे महा हाला बेसिकली एक रूट है यदि हमें पैसा आज की डेट में ये existing है और बाहर बेजना हो ये पैसा तो हवाला रूट हम यूज कर सकते हैं तो उस वक्त जैन बंधू की डाइरी हिजबल मुझाहिदीन के जो लोग थे कश्मीर में पकड़े गए और उनके पास एक डाइरी हाथ लगी ये कुछ-कुछ ऐसा ही है जैसे मैंने अभी थुड़ी देर पहले टेलीग्राम की बात करी थी कि वीपी सिंग को एक टेलीग्राम मिला जब वो डिफेंस मिनिस्टर थे और विदाउट प्राइम मिनिस्टर राजीब गांधी जी की कंसेंट के उनके अप्रूव किन-किन लोगों को हवाला रूट के तुरूव पैसे मिले हैं अब हवाला रूट बिसिकली एक इंफॉर्मल रूट है जिसके तुरूव पैसे पहुंच तकते हैं स्विस बैंक में भी बाहर के लोग मदद करते हैं किनको पैसे मिले हैं जितने भी अपोजीचन के बड़े- जाकड यह सारे के सारे लोग थे लालकरेश नाडवादी जी ने जैसे ही उनके उपर यह आरोग लगा उन्होंने अपना जो मेंबर्शिप है पार्लेमेंट का उसे रिसाइट कर दिया और एक कसम और खाली कि मैं अब जब तक इलेक्शन नहीं लड़ूगा जब तक मेरा ये वाला चार्ज जो है वो क्लियर नहीं हो जाता आप CBI की इंक्वारी बैठी CBI आज की डिट में भी ऐसा बोला जाता है जैसे मैं आज हिंदू कर रहा था बड़े अच्छी लाइन थी जो जो लोग आज की सरकार को जॉइन कर ल चाहिए तो उस वक्त CBI ने यूनियन केबिनेट मिनिस्टर्स को भी चार्च चीट किया जो अपने आप में एक बहुत पहला एडवर्स इंपेक्ट डेमोक्रासी के उपर बनता है जो की एक नॉन कॉंस्टिटूशनल नॉन इस्टेटिटरी बॉडी है और वो यूनियन सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर दिया कोट ने 1997 में लाल करेशन आडवानी जी को क्लीन चिट दी क्या बोला कि CBI ने चार सीट इस डाइरी के बेस पे की है इसको हम एडमिट एस प्रूफ नहीं कर सकते हैं कोट से ऊपर तो CBI नहीं हो सकती और कोट ने एक नीट्रल नि यहां पर लिखा हुआ है मुझे याद आया जब मनमोहन सींग जी की जरूवत बड़ी थी नरसे माराओ जी को तो उन्होंने सीधा-सीधा फॉन मिलाया था मनमोहन सींग जी के पाज जब वो यूजीजी के चेर्वेन थे कहां हो सीधे कपड़े पहन के आप प्रेसीरेंट हाउस में पहुचो क्यों आप शापत देलाई जानी थी फैनेस मिनिस्टर बंडी की और एक महीने बाद मनमोहन सींग जी ने बजट पेस किया और एक सेंटेंस के साथ में बेश किया था यह यूपीसी के एक्जाम एंड स्टेट स इसके एक्जाम में भी पूछा जा सकता है यह स्टेटमेंट किसका है नथिंग केन स्टॉप डेट आइडिया वूस टाइम हैस कम विक्टर यूगो उनका बेसिकली यह स्टेटमेंट है मतलब जिस आइडिया का समय आ चुका है उसको कोई भी नहीं रह सकता और यह आइडिया था एल पी जी का परमिट राज, कोटा राज, लाइसेंस राज सब को खतब करना था लाइसेंस राज मतलब बहुत हार्ड रूल्स और रेगुलेशन जिसको बोलते हैं रैट टेपिजम कोई बाहर का आदमी बिजनेस करने के लिए आए तो उसको एक कमफर्टेबल बिजनेस इ सदकारी बेंक में आप जाओ, दस बजे का टाइम में, साड़े-दस बजे तक बाभू ही अपनी चेयर पर नहीं आता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा खराबसा है, अब तो तो यह जो रेड कार्पिट एप्रोच है, स्वागत वाली, वेलकमिंग एप्रोच जो बिजने रिलीस कर दिया गया, स्टॉक मार्केट में आ गए, आलवानी जी को छोड़ दिया गया, और 99 में, 1999 जब कारगल वार चल रहा था, तब एक छोटे से केस में हर्शत मेता को 5 साल की जेल हुई, 2001 में हर्शत मेता खतम हो गए, पैसा कूप सारा था, लेकिन 1996 में इस हर्शत मेत स्केम के चक्कर को लेकर, हवाला स्केम का यूज किया, पीवी नरसे मराओ जी ने, अपनी सरकार को बचाने के लिए, और 1996 में करॉप्शन को अगेर हाइलाइट किया गया, जैसे पहले हाइलाइट किया था, वीपी सिंग जी ने, अपने आपको प्रैमिनिस्टर बनाने के लिए, और वो सरकार को बचा नहीं पाए, 1996 में अगेर इस करॉप्शन स्केम को लेकर, सरकार गिर गई, और तो और दोस्तो, 2011 बारत दे रहे, यूपीए की सरकार थी, मतलब कॉंग्रेस, लैट गवर्मेंट जो थी, उसमें कोल स्केम, टूजी स्केम, निर्भया, इन अनना अजारे ऐसे क्रूसेडर करॉप्शन के बन गए, लोगपाल बिल को लेकर, इन सब चीजों के चलते हुए, यूपीए 2 हाइलाइट हुई, और अपनी गलतियों के वज़े से वो इलेक्शन हारे, क्या उन्होंने किया, क्या नहीं किया, बट ये बात पता चलती है, कि अपन इस सरकार को जन्ता ने चुना, बेजा, बहुत बड़े बहुमत से नहीं बेजाता, 2014 से लेकर, 2018 तक, मुद्धी जी ने खूब अच्छा खासा काम किया, जो भी रहा हो, लोगों को फील ये हुगा, कि दुबारा इस सरकार को न्योता देना चाहिए सरकार बनाने के लिए, जो इस पार्टी को, और मुद्ध बहुमत से, इतना कमफर्टेबल मैजरिटी से वो सरकार दुबारा पॉवर में आती है, और आज जब 2024 चल रहा है, इलेक्शन का अगेन टाइम आया है, तो मेरा कहने का मतलब ये है, कि 2024 में लोगों का एक हार्मोन बना हुआ है, सरकार को लेकर, एक फ्लेवर है, एक फरवर है, एक सीक्योर इंवरिनमेंट है, इंटरनेशनल सिनेरियो को लेकर ये हम बात में करूं, सारे के सारे मुद्धों को उठाके, बिजनेस के लिए इंडिया एक ऐसा डेस्टिनेशन है कि हर बड़ा लीडर, इंक्लूडिंग यूएस और देख तो रहा है इंडिया को, लेकिट इंडिया के सामने, आख से आख मिलाके तो दूर की बात है, बैड विशिस भी रखना, या उल्टी बात भी करना, उनको ऐसा लगता है कि हम कहीं पंगा न ले लें इंडिया से, इतनी बड़ी एक पावर टू रिकॉन विथ इंडिया अपने आप में होती जा रही है, जुकि एक लीडर, कैरिस्मेट्क लीडर की वज़े से भी हो सकता है, जिसको अपने लिए कुछ नहीं है, उनके ना आगे ना कुछ पीछे, और कुछ चीफ मिनिस्टर के लोग बोलते हैं, रहे नहीं, लालच है, हवस है, एक धन की, एक मन कर रहे हैं, क्योंकि वो अपने आप में रोल मॉडल बना हुआ है, कि मैं ओफिस में, ओफिस के टाइम से पहले पहुंचाता हूं, और बात तक बैठता हूं, हलंकि उनका परिवार नहीं है, इसलिए वो ऐसा कर पाते हैं, लेकिन वो किसी को रोकते नहीं है, लेकिन वो integrity and aptitude के paper को लेकर, जो मैं आपको content दे सकता था, इस corruption के abstractive topic को concrete बनाने के लिए, तो मैंने अपने पूरी की पूरी कोशिश की है, और भी कोई suggestion हो, तो आप मुझे comment box में जरूर बता सकते हैं, और यदि कोई और दूसरा topic को जिसके उपर मुझे बात करनी है, वो भी आप में को suggest कर सकते हैं, आप लोगों के suggestion से ही ये product basically improvised हो सकते हैं, मैं classes तो लेता ही हूँ, जैसे मैंने शुरूर में भी कहा था, अभी भी मैं अगेन यही बात कह रहा हूँ, कि आप लोगों से connect रहने के लिए, इन PDF का मैं direct use करके, कम time में, 2-3 घंटे मैं, 10 घंटे की class का वीडियो बना देता हूँ, और तो कुछ नहीं, बाकि आप और हमारा साथी सब कुछ है, अगे दूसरे वीडियो में दुमारा बहुती चल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए जैहंट, बबाए, प्यासा है, तो कुवे के पास आएगा ही, जब तक exam clear नहीं हो जाता, तब तक तो नहीं आता, तो में भी रजनिगान्त is a very famous hero in South India, and he is known for his value system, Robert Klein ने ये तक बोला, कि मैं चाहता, तो ये रकम करोणों रुपे में हो सकती थी, लेकिन मैंना ऐसा क्यों नहीं किया, इस पर मैं भी ताज्यव करता हूँ, जैसे जैसे आप मैचे हुरूते जाएंगे, वैसे वै वीट की लाइन, वो परना मुखर जी ही यूज़ कर सकते हैं, हाँ जी वही परना मुखर जी जो हमारे देश के राश्टर्पती भी बने बाद में, वास्तम में बात दो ही attempt में बन जाती, तो UPS जी ने चार attempt यह attempt क्यों किये हुए है, क्योंकि छटमें अटेंप में भी लो करने की कोशिश करूँगा, इसके अंदर में कमीशन खाया गया है, और शक ये था कि कॉंग्रेस पार्टी की जो डाइनस्टी है, बिसीकली नहरू परिवार, राजी गांदी जी या इनके जो स्विस बेंक एकाउंट हैं, उसमें ये पैसा मेडिल मैन में जमा किया है, जब चुनाव लड़ने होते हैं, तो चुनाव से पहले वो रात जब लोगों के पास ये शराव, नोटों से भरे बैग, से नोट निकाल निकाल के दिये जाते हैं, और भी बहुत सारे खर्चे होते हैं, ये कैसे होंगे, हम लोगों के लेबल पर ब्ciones क्रुप्शन कहां से होगा प्रेशस गिफ्ट जो देने होते हैं, चाहे हो डाइबंड एकलस हो या डवरी हो, उतो अभी ओको त्रोची कौन है, यह बिसीकली इटेलियन रूट से फ्रेंड एंड लाइक फैमली मेंबर बन जाते हैं, किसके? कॉंग्रेस के? सौनिया गांदी जी के? लाजीब भांदी जी के? ठीक है? सौनिया गांदी जी प्रधान मंतरी ना बनके, वो एक ऐसे परसंग को लेके हैं, जिसको बात में लोग एक्यूस करते थे, यह जो है, यह किसी के इशारे पर ही काम करता है, जो मैडब कहती है, वही यह लोग फॉलो करते हैं, संसेक्स is the manifestation of the health of economy, जो एकदम से ऊपर चला जाता है, नीचे भी आ जाता है, संसेक्स एकदम से ऊपर जाने लगा, स्टॉक ब्रोकर सारे के सारे काम कर रहे होते हैं, लेकिन एक स हर्षद शांतिलाल महता, हर्षद शांतिलाल महता को तो basically अमिताप बच्चन of stock market कहते थे, उसके अंदर में भी पढ़ते हैं कि होर्ष ट्रेडिंग किस तरी के से होती है, गोड़े कैसे बेचे जाते है, गोड़े का मतलब यह है कि MPs, और गोड़ा वर्ड इसलिए कि तेज दोड़ता है, जैसे मन है, नोट को देख ले, हरे हरे लालाल गांदी जी को देख ले, तो इक्तम से दढ़खने तेज हो जाती है, हाई मुझे मिल जाए, तो इसलिए यह हॉस ट्रेडिंग नाम अपने आप में popular हो जाता है,